दोस्तों, अगर आप railway NTPC, group D, loco pilot, junior engineer या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं ना, तो आपके लिए ये एल बुक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपके लिए हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में लाया हुआ है। इसमें आपको 4000 से भी ज़्यादा क्वेश्चन आंसर मिल जाएंगे, जिसमें आपको ऑनलाइन के क्वेश्चन आंसर मिलेंगे, साथ ही साथ एमसीक्यू मिलेंगे और जितने भी सॉल्यूशन दिए गए हैं ना वो सब के सब ट्रिक के साथ दिए गए हैं, सो that आप एग्जाम में कम टाइम में अच्छे नंबर स्कोर कर पाए। उसके बाद आपको यहाँ पे फ्री मॉक टेस्ट दिया जाता है, जिससे आप परख सकते हैं कि आप कितनी तैयारी किए हैं। साथ ही साथ रेलवे के सारे एग्जाम के क्वेश्चन के प्रीवियस ईयर के पेपर जो है आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। इस बुक की कीमत सिर्फ और सिर्फ पैंतीस रुपये है। अगर आप नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया हुआ है बुक खरीदने का, उससे खरीदेंगे तो आपको पैंतीस रुपये मिल जाएगा। ये बुक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बुक मैंने ही पढ़ी हुई है, बुक बहुत ही अच्छी है, बुक आप जरूर खरीद लें। अगर आपको बुक खरीदना है तो नीचे दिया हुआ डिस्क्रिप्शन, उसमें किताब खरीदने का लिंक दे दिया गया है, तो उस लिंक से आप जरूर खरीद लें, आपको सिर्फ पैंतीस रुपये में ये किताब मिल जाएगी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका MATH SIKHO चैनल पे। SSC MTS 2019 exam का आज पहला दिन था, तो 2 अगस्त यानी आज के सारे शिफ्ट में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं इस वीडियो में हम लोग जानेंगे। शिफ्ट 1, शिफ्ट 2 और थर्ड शिफ्ट सारे क्वेश्चन को एक साथ देखेंगे और उसका सॉल्यूशन भी देखेंगे। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पे आप हमसे ज्वाइन कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं, इस पर आपको फ्री में पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा क्वेश्चन है। तो सारे शिफ्ट के क्वेश्चन इस मैंने एक वीडियो में कवर किया हुआ है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा ताकि आपको सारे क्वेश्चन का आंसर मिल पाए और आपने कितने टिक किए हैं उसका आंसर आपको मिल पाए। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को जितना हो सके उतना ज़्यादा लाइक कर दें और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दें जिन्होंने अभी अभी एमटीएस का एग्जाम दिया है या फिर जिनका अभी एग्जाम बचा हुआ है, उनको ये वीडियो शेयर कर दें। तो सबसे पहले फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। पहला क्वेश्चन पूछा गया था बाबर का मकबरा कहाँ है, तो यह है काबुल में। अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दे कि अकबर का मकबरा कहाँ है, तो उत्तर प्रदेश के सिकंदरा में है, यह इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था नीली क्रांति के जनक यानी ब्लू रिवोल्ट का जनक किसे कहा जाता है, तो यह है डॉक्टर हीरा लाल और अरुण कृष्णन को। क्वेश्चन पूछते हैं हरित क्रांति के जनक किसे माना जाता है, तो नॉर्मन ई बॉर्डलॉक को माना जाता है। अगला क्वेश्चन बिहार के राज्यपाल कौन है, तो बिहार के राज्यपाल फिलहाल में चेंज हुए हैं, फागू चौहान है। अगर क्वेश्चन पूछ दे इनके पहले कौन थे बिहार के राज्यपाल, तो वो थे लालजी टंडन। कौन थे? लालजी टंडन। अगला क्वेश्चन, पहली भारतीय महिला जिसने इंग्लिश चैनल पार किया, तो उनका नाम है आरती शाह। 2018 का गांधी शांति पुरस्कार किसे मिला, तो 2018 का गांधी शांति पुरस्कार मिला योही सासाकावा को। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन पुस्तक और लेखक से था, father of Indian space programme किसे कहा जाता है? तो यह है विक्रम साराभाई को कहा जाता है। और क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछ दिया जा सकता है कि विक्रम साराभाई को पद्म विभूषण कब मिला था? तो उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। और पद्म भूषण कब मिला था? तो उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। क्योंकि हाल ही में चंद्रयान टू की जो लॉन्चिंग हुई है तो उनसे रिलेटेड है विक्रम साराभाई का नाम, तो इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। इसरो के संस्थापक है विक्रम साराभाई और हाल ही में जो चंद्रयान टू लॉन्च हुआ है उस पर जो लैंडर लगाया गया है तो उस लैंडर का नाम भी विक्रम रखा गया है। चलिए, इतना इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन, भवई नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो यह राजस्थान से संबंधित है। राजस्थान में और एक नृत्य है जिसको घूमर कहा जाता है, तो भवई नृत्य और घूमर यह नृत्य जो है यह राजस्थान से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखिए, बिकमिंग के ऑथर कौन है? तो बिकमिंग जो पुस्तक है उसके ऑथर है मिशेल ओबामा। राइट आंसर हो जाएगा मिशेल ओबामा। अगला क्वेश्चन, पाकिस्तान के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? तो लिया, लियाकत अली खान, ये पाकिस्तान के सबसे पहले प्रधानमंत्री थे। और वर्तमान में अगर आपसे पूछ देता तो आप बोल दीजिएगा इमरान खान। अगला क्वेश्चन, यूटीआई का बैंक का नाम, नया नाम क्या रखा गया है? तो यूटीआई जो बैंक है अब वो एक्सिस बैंक के नाम से जाना गया है। और हर एक बैंक का अपना एक टैगलाइन होता है, जैसे एलआईसी का अगर बात कर ले जो कि एसबीआई का है तो उसका है जिंदगी के साथ भी जिंदगी के बाद भी। उसी तरह एक्सिस बैंक का टैगलाइन है बढ़ती का नाम जिंदगी। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, पिन वैली नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? राष्ट्रीय उद्यान पिन वैली कहाँ स्थित है? तो यह हिमाचल प्रदेश में स्थित है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ देता कि इसकी स्थापना कब हुई थी, पिन वैली नेशनल पार्क की स्थापना कब हुई थी, तो 1987 इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये आप जरूर नोट कर लें क्योंकि आपके आने वाले शिफ्टों में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, यूक्रेन की राजधानी क्या है? तो यूक्रेन की राजधानी कीव है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, नागरिकता किस अनुच्छेद में लिखा गया है? तो नागरिकता का जो अधिकार है सिटीजनशिप का, वो अनुच्छेद पाँच से ग्यारह के बीच में है और पाँच से ग्यारह के भाग दो में लिखा गया है। अगला क्वेश्चन है, पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ? हिस्ट्री से क्वेश्चन था। तो पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ देता कि किसके किसके बीच हुआ पानीपत का तीसरा युद्ध, तो सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में पानीपत का तीसरा युद्ध अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच लड़ा गया था। अगर यही क्वेश्चन आपका पहला पूछ दे तो पानीपत का पहला युद्ध पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में और दूसरा युद्ध पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में हुआ था। अंडमान निकोबार की राजधानी तो पोर्ट ब्लेयर है। दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति कौन है? तो सिरिल रामाफोसा अभी दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति हैं। राजीव गांधी एयरपोर्ट कहाँ स्थित है? यह हैदराबाद में स्थित है। राष्ट्रकूट द्वारा कौन सी मंदिर बनाई गई थी? तो ये बनाई गई थी कैलाश मंदिर या फिर कैलाशनाथ मंदिर, ये दोनों एक ही हैं। और इसे दूसरा नाम, इसका नाम है एलोरा की गुफा। अगला क्वेश्चन पूछ दिया गया था आपसे, भारत का पहला बायोस्फीयर रिजर्व कौन है? तो बायोस्फीयर रिजर्व भारत का पहला नीलगिरी है, स्थापना उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में की गई थी।
पेंच नेशनल पार्क यानी पेंच राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? यह स्थित है मध्य प्रदेश में। अगर आपको इसकी स्थापना पूछ दे तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर में की गई थी। आपके आने वाले एसएससी एमटीएस में शिफ्टों में यह क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, सरस्वती सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो ये साहित्य के क्षेत्र में सरस्वती सम्मान दिया जाता है। अब शिफ्ट दो की बात करते हैं। क्वेश्चन पूछा गया था, a prime minister to remember memory of military chief पुस्तक के लेखक कौन है? तो जैसा कि आप देख सकते हैं मिलिट्री चीफ के बारे में बात किया जा रहा है, तो इस पुस्तक के लेखक है सुशील कुमार, जो कि पूर्व नेवी चीफ रह चुके हैं। अगला क्वेश्चन, ओला मनी के सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है? तो यह है नितिन गुप्ता। अगला क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, भारतीय संविधान में रूस से क्या लिया गया है? जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे संविधान का जो लेखन है वो विभिन्न देशों से लिया गया है, तो रूस से क्या संविधान लिया गया है? मौलिक कर्तव्यता का अधिकार ये लिया गया है। मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच कौन सा युद्ध हुआ था? तो ये तराइन का युद्ध हुआ था। अगला क्वेश्चन है साइंस से, गन मेटल में किसका मिश्रण होता है? तो गन मेटल में तांबा, टीन और जस्ता इन सब का मिश्रण होता है। अगला क्वेश्चन जीके से क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2019 कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था जापान के ओसाका में। ये आपको याद रखना है, 2019 हुआ था कब? ओसाका, जापान के ओसाका में। और 2020 कहाँ होगा? 2020 होगा दक्षिण अफ्रीका में। और आपसे पूछ दे कि 2021 कब होगा? ये 2021 होगा, तो ये होगा इटली में। और 2022 कहाँ पे हो किया जाएगा? तो भारत में किया जाएगा। तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का पूरा हिस्ट्री आप जरूर लिख लें, एग्जाम में पूछ सकता है। गोवा का लोक नृत्य क्या है? तो फुगड़ी, फुगड़ी जो है गोवा का लोक नृत्य है। उड़ीसा का नृत्य क्या है? तो उड़ीसा का नृत्य है ओडिसी। गोल गुंबज कहाँ स्थित है? ये कर्नाटक के बीजापुर में स्थित है गोल गुंबज। भारत के मुख्य न्यायाधीश को नियुक्त कौन करता है? तो राष्ट्रपति। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दे कि भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है फिलहाल में वर्तमान में, तो वह है रंजन गोगोई। बेरी बेरी रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो बेरी बेरी रोग विटामिन बी वन के कारण होता है। अगला क्वेश्चन, गुरजीत कौर किस खेल से संबंधित है? तो ये हॉकी से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, द शाइन सिटी पुस्तक के लेखक कौन है? द शाइन सिटी पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये केंजाबुरो ओए। आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? बायोलॉजी का क्वेश्चन, आत्महत्या की थैली लाइसोसोम को कहा जाता है। आईने अकबरी के लेखक कौन है? हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछा गया, तो आईने अकबरी के लेखक अबुल फजल है। सूरजकुंड झील कहाँ स्थित है? यह स्थित है फरीदाबाद, हरियाणा के फरीदाबाद में स्थित है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ है? तो यह है मेलबोर्न में। हॉर्नबिल पर्व कहाँ मनाया जाता है? तो हॉर्नबिल पर्व नागालैंड में मनाया जाता है, यानी हॉर्नबिल पर्व नागालैंड का पर्व है। जीएसटी काउंसिल में कुल सदस्यों की संख्या कितनी है? तो goods and service taxes council में कुल सदस्यों की संख्या तैंतीस है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। जितने भी क्वेश्चंस यहाँ पे बताए गए हैं सारे के सारे ओरिजिनल क्वेश्चन है, और जितने भी स्टूडेंट्स दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, साथ ही साथ अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कर दें। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए और आप SSC MTS, SSC CGL, NTPC, group D की तैयारी करना चाहते हैं तो नीचे दिया हुआ हमारा व्हाट्सअप नंबर, आप उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हमारा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों, जब तक एग्जाम चलेगा SSC MTS का सारे के सारे क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस मैं लेके आता रहूँगा सारे शिफ्टों का। तो जिन लोगों ने भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के जस्ट बाद एक बेल का आइकॉन आता है, उसे भी जरूर प्रेस कर लें ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।